दोस्तों, आज हम दिल्ली के बारे में बात कर रहे हैं। दिल्ली में जिस तरह की घटनाएं घट रहे हैं, दंगे फसाद हो रहे हैं, जामिया जो नगर है जहाँ पे कॉलेज है और वहाँ पे जिस तरह दंगे हो रहे हैं, क्या वहाँ पुलिस दोषी है या पब्लिक दोषी है कि वहाँ की सरकार दोषी है? तो चलिए आज हम जानते हैं इनसे और पूछते हैं कि क्या किनका ये दोष है। तो क्या आपको कहना है दिल्ली में जिस तरह की घटनाएं घट रही हैं तो इसमें क्या स्टूडेंट गलत साबित है या पब्लिक वहाँ की या सरकार?
वहाँ पर जो जो भी कुछ हो रहा है उसका जो सो जिम्मेदारी वहाँ का दिल्ली सरकार भी है। और दिल्ली सरकार का कारण है कि दिल्ली सरकार पुलिस को अपना पुलिस मानता नहीं है। यही कारण है कि जब से वो सरकार में आई है तब से जो इसकी जो है सो कहीं भी कुछ होता है तो पुलिस को निठल्ला ठहरा देता है। आज तक जो है सो वहाँ पर इसके पहले बीजेपी की सरकार था, दस साल माने कांग्रेस की सरकार था, लोग को समझ में नहीं आया कि जो पुलिस दिल्ली सरकार का नहीं है। जिस दिन से इसको पता चला कि दिल्ली सरकार दिल्ली का पुलिस मेरे कंट्रोल में नहीं है, मैं उसको ये कुछ कर नहीं सकता हूँ, ज़बरदस्ती उल्टा सीधा काम नहीं करा सकता हूँ, तो दिल्ली को सरकार को दिल्ली पुलिस को दोष देने लगा है। तो दिल्ली पुलिस सेंट्रल गवर्नमेंट का है। सेंट्रल गवर्नमेंट मतलब
अच्छा सर, हमें ये आप बताइए कि जिस तरह की घटनाएं दिल्ली में घट रही हैं, क्या उसमें हमारे जो NRC जो लाए हैं अमित शाह, तो उसमें अमित शाह भी कहीं कुछ गलती की है, नागरिकता में मुस्लिम को नहीं नागरिकता मिले जिस तरह से, तो इस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, वो जो लाया है बिल्कुल सही लाया है और लोग को जो है ये लोग बरगला रहा है। ये लोग बरगला रहा है यही कि जो हिंदू तो माने सब बन जाएगा, नागरिकता बन जाएगा और मुस्लिम रह जाएगा, पर ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। ये सरकार ये जो है जितना विपक्ष को जो है जो आग लगा रहा है, लोगों को उकसा रहा है, उसमें विपक्ष भी उसका दोषी है। कारण कि सत्य विपक्ष बता नहीं रहा है। और सरकार का भी कुछ कमी है कि सरकार के जितने मंत्री है पूरी पक्ष सही ढंग से रख नहीं पा रहा है। न रख पाने के वजह से जो है सो विरोधी और सरकार विरोधी जो है उसका फ़ायदा उठा रहा है और उसी फ़ायदा में असामाजिक तत्व जो है घुस करके अपना उल्लू सीधा कर लेता है और उसमें जो है बदनाम कौन होता है? दिल्ली गवर्नमेंट का जो है ये सिस्टम जो उसने NRC लाया है। ऐसा नहीं है, जबकि उसको बताना चाहिए केंद्र के सरकार को कि जे जितने मंत्री है, जितने माने तीन सौ कितना जीत करके गए हैं, वो लोग कर क्या रहे हैं। वो लोग अपनी पक्ष रखना चाहिए सरकार को कि जो सरकार का तो उसको जो नागरिकता में जो यहाँ तक है कि जो जो यहाँ पर ग्यारह साल पढ़ा है उसका सर्टिफिकेट है, वो भी एक ठो माने उसको काम आ सकता है। तो वो कैसे माने उसको समझाया जा रहा है कि तुम्हारा दादा का नहीं हुआ, उसका नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, हाँ नहीं रहेगा दादा, तुम ये बिहार से माने बम्बई चले गए, अब बम्बई जा कर के बस गए, बिहार भूल गए, अब तुम कहाँ माने ज़मीन खोजने गए, ऐसा कुछ नहीं है। जो आदमी पाँच साल भी अगर रह गया, उसने अगर पढ़ाई कर लिया, उसके पास स्कूल सर्टिफिकेट है और कुछ न हो, वही उसकी प्रमाण है नागरिकता का। उसमें दस ठो आइटम है, पूरा पढ़ करके बताना चाहिए।
अच्छा सर, हमको हमको ये बताइए आपकी, जैसे कि मुस्लिम सबको डर है कि कहीं ये नागरिकता मिलने के बाद मुस्लिम सबको यहाँ रहने में दिक्कत हो, वो लोग को कहीं किसी तरह का डर हो, ऐसा कुछ हो सकता है?
ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कुछ इसलिए नहीं है कि हिंदुस्तान जो है, जो वो देश है जो कि यहाँ के जो हिंदू अभी सौ करोड़ भी अगर हिंदू है तो कभी भी वो मुस्लिम को बुरा नहीं चाहेगा, क्योंकि उसकी जो है सो रहन सहन ये सब एक एक साथ का हो गया, भाई की तरह है। मगर ये लोग राजनीति करने वाला उसका जो है सो दुरुपयोग करते हैं, लड़ाते हैं। ऐसा कुछ ज़मीनी स्तर पर नहीं है। जब गाँव में जाके देखिए, ये जगह देखिए जहाँ पर हिंदू मुस्लिम साथ साथ रह रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं, कहीं कुछ नहीं है। और कोई भी माने गाँव का भी आदमी चाहेगा कि हमारा भाई न रहे, हाँ वो तो एक तो भाई की तरह हो गया है।
ठीक है सर, ये बात आपका मान ली कि यहाँ मुस्लिम को कहीं भी किसी तरह का दिक्कतें नहीं है, लेकिन यहाँ जो स्टूडेंट जो दंगे हो रहे हैं, स्टूडेंट सब लोग कह रहे हैं कि पुलिस ने मुझे मारा, लाठीबाज की, कॉलेज में घुस के अ, अ, मारा गया स्टूडेंट को, ये इस पे आपका क्या कहना है?
इसका यही कहना है कि जो ये जो जो स्टूडेंट है, गलती स्टूडेंट का ये है कि असामाजिक तत्व जो उसमें घुस गया था उसके कॉलेज में और उसके साथ में रह करके आग लगाया, ये लगाया
यानी यानी आपका कहने का मतलब है कि उसमें अलग लोग आदमी घुस गए, स्टूडेंट को नहीं मारा गया, अलग से लोग बाहर से घुसे हैं।
ना, वो स्टूडेंट को लगा होगा, ऐसा झूठ नहीं है, स्टूडेंट को लगेगा क्योंकि असामाजिक तत्व जो है उस स्टूडेंट के साथ मिल गया जा करके।
अच्छा, यानी कहने का मतलब ये कॉलेज में दूसरा कोई आदमी जो दंगा फसाद कर रहा था वो घुसा और पब्लिक के उसके घुसने की वजह से पुलिस वहाँ पे घुसी, जिससे
हाँ, और वहाँ वहाँ घुसने के बाद जो है सो पुलिस को तो समझ में नहीं आया कि जो माने कौन दंगाई है कौन माने स्टूडेंट है, तो समझ में नहीं आया। स्टूडेंट के आड़ में जो है सो दंगाई उसके पीछे छुप गया। वहाँ पर पुलिस को साथ देना चाहिए था, स्टूडेंट को दंगाई को बाहर करना चाहिए था। जो नकाबपोश लगा करके वो उसके साथ वो क्या वो, वो माने स्टूडेंट नहीं देख रहा था, सब देख रहा था। अगर स्टूडेंट वहाँ पर साथ देता तो इस तरह घटना नहीं होता। और वो तो गया था साधन से माने जुलूस निकाला था, उसमें दंगाई घुस करके जो आग लगाया, दंगाई लगाया, उसको पहचान करना स्टूडेंट का काम है।
आपकी इस बात से हम सहमत हैं। और यहाँ पे सरकार का भी अ, कुछ अ, कहना है जो कि सरकार भी कह रही है वहाँ की कि ये जो भी हुआ NRC बहुत गलत हुआ नागरिकता के बारे में, जैसे हमारे अरविंद केजरीवाल भी इस चीज़ पे मुद्दा उठा रहे हैं, तो उनका भी कहना है कि ये चीज़ गलत है, तो क्या सरकार के विषय में आप क्या कहेंगे दिल्ली के?
ठीक है, गलत कहना अलग बात है। कोई चीज़ कानून बनाए तो कोई ज़रूरी नहीं है कि ये माने साढ़े पाँच सौ हमारे सदस्य साढ़े पाँच सौ उसमें साथ दिया हुआ। कुछ तो विरोध में था तो विरोध में मान लेते हैं कि जो उसी में माने वहाँ का सरकार भी है, सब है विरोध में। जो विरोध में है तो इसका मतलब नहीं है कि जा कर के सरकार में रह करके और सरकार के आदमी को, सरकार को तो सबसे पहले दंगा ना हो, ये ना हो, ठीक है, जुलूस हो, जुलूस में शामिल हो तो वहाँ पर सपोर्ट करना चाहिए। जैसे ही दंगाई अगर कुछ करता है तो वहाँ पर सरकार का काम बनता है कि उसका सपोर्ट नहीं करना। पुलिस तो, पुलिस का काम तो नहीं है कि दंगा कराना। दंगा कैसे होता है?
दंगा में क्या आपको लगता है कि दंगा करवाया गया?
दंगा करवाया गया है।
यानी कैसा आपको पता है कि दंगा दंगा करवाया ही गया है?
दंगा क्योंकि कुछ सामाजिक तत्व तो इसमें है ही है, उसको सह देने वाला जो है, जो हमारे ऊपर स्तर में एक तो गैंग बसा हुआ है, गैंग टाइप का है।
किस तरह गैंग आपको लगता है कि गैंग बसा हुआ है? कुछ
वो गैंग आपको समझ में नहीं आएगा, आम आदमी की तरह होता है वो, बिल्कुल आम आदमी की तरह हमारे आपके बीच में बैठा हुआ है।
जी।
और वो जो है सो इधर का चीज़ उधर और ऊपर से पैसा खाता है, बाहरी पैसा उसकी व्यवस्था होती है, एनजीओ के द्वारा पैसा मिलता है और उस पैसे से उसको दुरुपयोग करता है वो।
और जहाँ जैसे कि जैसे कि आज की डेट में प्रियंका गांधी, राहुल गांधी जैसे आके अनशन कर रहे हैं, तो इस पे आपका क्या कहना है?
उन्नीस। नहीं, अनशन करना ठीक है, ठीक है, उसको जो समझ में आया, जो उसने दिखाया, वही वही चीज़ जो दंगा वाले ने उकसाने के बाद कोई भी बने पार्टी खुल करके इसमें सामने नहीं है, मगर उसी में जो है सो आदमी कुछ सेट है। जैसे कि जे आप सरकार के अंदर में एक मंत्री विधायक है, मैं नाम नहीं बताना चाहूँगा, जो कि जुलूस में शामिल हुआ था और जुलूस में जिस ढंग का उसने भाषण दिया उसका दुष्प्रभाव फैलता है। और आज के ज़माने में जो है सो आ, मोबाइल है, तुरंत वहाँ पर सुना, अगले वाला जुलूस को खबर कर दिया, सब आदमी वहाँ पर सेटिंग था और वो, वो अगले वाला जुलूस वो कहता कि मैं उस जुलूस में नहीं था। अरे नहीं था तो क्या हुआ, तुमने यहाँ पर जो भाषण जिस टाइप को दिया तुरंत वो वीडियो करके अगले वाला जुलूस को बताया गया और उसमें जो असामाजिक तत्व जो है सो मिल करके उसका दुरुपयोग किया। कैसे दोषी नहीं हो, इसी ढंग से दोषी होता है। आज के ज़माने के जो है सो नेट का ज़माना है, इस ज़माने में आप कहीं भी कुछ बोलिएगा वो अगले जगह पर मिलता है, वहाँ पर माने असामाजिक तत्व रहता है, उसका फ़ायदा उठाता है। वहाँ पर आपको सपोर्ट करना चाहिए कि नहीं, जो दंगा हुआ, जो बस जलाए गए, वो स्टूडेंट नहीं था, उसमें जो है असामाजिक तत्व था। ये ये भी तो आप बोल नहीं रहे हो, सीधे कहते हो कि जी पुलिस का दोष है, पुलिस का दोष है। अरे पुलिस का काम है समाज को सुरक्षा देना, और सुरक्षा में वो भी एक इंसान होता है। हो सकता है कि थोड़ा बहुत कहीं गलती हो सकता है, मगर इसका मतलब सौ के सौ परसेंट आप उसको गलत ठहरा दो एक सरकार में रह करके, सरकार के आदमी ये सबसे बड़ी चीज़, बुरी चीज़ है।
सर और हमें ये एक बात बताइए कि जो जे है, जो जे के छात्र भी वहाँ पे काफ़ी लोग इकट्ठा हुए हैं, उस पर आपका क्या कहना है?
और उसका कहना है कि ये जो असामाजिक तत्व है, गलत चीज़ जो है सो इस पर डाला, व्हाट्सएप पर डाल करके जो है नेट के द्वारा उसको पहुंचाया कि एक छात्र मर गया, जबकि कहीं कुछ नहीं हुआ था। हाँ ठीक है, उसमें चोट माने पुलिस वाले को भी लगा और पुलिस चोट उसको भी लगा, और वो जो है चोट उसके इसलिए लग गया कि वो तो स्टूडेंट था और उसमें असामाजिक तत्व तो ढूंढ नहीं पाया पुलिस, पुलिस तो नहीं पहचान पाता है, और पुलिस के पीछे जो दौड़ा वो सब अंदर गया, जबकि वहाँ पर कुलपति जो है सो खुद कहा है कि साढ़े सात सौ ये फर्जी पाए गए हैं। इसके बाद माने विरोधी वाला कहता है कि जो जो है कुलपति जो है सो आरएसएस से मिला हुआ है, आरएसएस से मिला हुआ है। जो आदमी माने तुम्हारा विरोध की बात करे तो आरएसएस का नाम ले लोगे, इसमें आरएसएस कहाँ से आ जाता है जी?
हाँ ये बात तो आपका सही है कि इस दंगा फसाद में आ, कोई भी छात्र नहीं मरे हैं और किसी को ज़्यादा चोट वगैरह भी नहीं लगी है, लेकिन वहाँ के काफ़ी छात्र इस तरह का जिस तरह घटना घटाई उस तरह अनुसार उन लोग बोल रहे थे। फ़िलहाल जो राजनीतिक वहाँ हो रही है ये सारी क्या मिली भगत लगता है?
हम मिली भगत है, पूरी प्लानिंग है।
पूरी प्लानिंग के तहत किया गया, यानी सरकार पे सीधा अमित शाह पे या आ, मोदी जी पे।
ऐसा कर डालो कि जहाँ पर दंगा भड़क जाए, सब गृह युद्ध हो जाए, और फिर हम जो है सो जो मकसद में हैं, कल को हमको जो है सो जैसे कि ये लोग देश आज़ादी के टाइम में किया था, जो हम लोग माने जहाँ मेजोरिटी हमारा ज़्यादा है वो हमारा माने पाकिस्तान रहेगा। अब मेजोरिटी बना करके चला गया और यहीं यहीं के आदमी इसमें मिला हुआ था, हमारे ही देश के आदमी मिला हुआ था, यहीं के रहने वाला सब था, जिन्ना कोई बाहर का था। हाँ, ये जो है मुशर्रफ कहीं बाहर का था, वो भी लखनऊ दिल्ली का था। हाँ, दिल्ली में पला बढ़ा है, सब तो यहीं के आदमी जा कर के वहाँ पर बस सरकार बना लिया। और यही काम ये लोग करना चाहता है। यहाँ भी माने एक तो एरिया बना करके कहे यहाँ मुस्लिम की इलाका ज़्यादा है और इधर का जितना आदमी सपोर्ट करके उधर जाके सरकार बनाएगा। तोड़ फोड़ करने का एक तरीका सीख लिया है।
अच्छा ये बताइए, ये जो अच्छा ये बताइए सर कि ये जो NRC जो है इसमें क्या मुस्लिम को काफ़ी ज़्यादा लॉस होगा जिससे कि आ, हमारी जनसंख्या में और हिंदू का जनसंख्या में क्या इसमें बढ़ोतरी होगा?
नहीं, बढ़ जनसंख्या में तो माने बढ़ोतरी तो हो ही जाएगा, ये तो है ही है। मगर एक चीज़ है, देश के जब बंटवारा हुआ था तो वहाँ के जनता से तो पूछ के तो हुआ नहीं, ऊपर का गवर्नमेंट के द्वारा लाइन खींच दिया गया कि ये हो गया पाकिस्तान, ये हो गया हिंदुस्तान, इस तरह के बंटवारा हुआ।
कागज़ पर बंटवारा हुआ, वहाँ पर ज़मीन पर उतारा गया। उसमें तो वो लोग का दोष तो है नहीं, वो तो आदमी रह गया था। फिर जब नेहरू जी के साथ समझौता हुआ कि भैया वहाँ पर जो अल्पसंख्यक है उसको ख्याल रखा जाएगा, उसकी पूरी अधिकार दिया जाएगा, मगर बाद में क्या किया, उसने अपना मुस्लिम राष्ट्र घोषित कर लिया। मुस्लिम राष्ट्र में हिंदू का कोई ज़रूरत नहीं है, ईसाई की ज़रूरत नहीं है, कोई माने उतने ज़रूरत है जितने वो तुम जी खा सकते हो। उसके वो अधिकार छीन गया। अब वो बेचारा को वहाँ पर लोग संख्या वो लोग को बढ़ते बढ़ते बढ़ गया और इसको दबा दिया। आज जो माने दो तीन परसेंट थे, आज हो गए हैं, पहले जो बाईस तेईस परसेंट थे लोग, कहाँ गए सब? सब भागते भागते यहाँ चले आए। यहाँ आने के बाद तो इंडिया में आकर के रह गया वो। अब वो आदमी जाए तो कहाँ जाए? ये तो कोई बाहर से बुला बुला तो नहीं रहा है कि आओ भैया तुमको हम माने नागरिकता देंगे। वो तो कट अप डेट दे दिया है, जो दो हज़ार चौदह इकतीस दिसंबर तक आ चुका है उसी को नागरिकता मिलेगा। अभी कोई आएगा तो उसके लिए नहीं है, अभी जो आएगा उसके लिए नहीं है। अभी तो लाइन खींच दिया गया है, इसका मतलब नहीं है कि सबके लिए लाइन खींच दिया जाए। अभी तो दबाव पड़ा है तो बांग्लादेश भी तो कहता है कि जो हम हमको लिस्ट दीजिए, हम अपने नागरिक को वापस ले लेते हैं। जब वो इतना इतना तो और दबाव हुआ तब ना वो आज बांग्लादेश अपना नागरिक को लेने के लिए तैयार है, लिस्ट बनाकर चला जाए अपना बांग्लादेश।
जैसा कि अभी हम देख रहे हैं कि आसाम में भी, बंगाल में भी इस तरह के घटनाएँ घट रही हैं, काफ़ी दंगे फसाद हो रहे हैं। बंगाल में भी जैसे कि बहुत सारी ट्रेनें जल गई, आसाम में भी बहुत सारे रोड जाम कर दिए गए। तो ये इस पर आपका क्या कहना
कि जैसे कि जो मैंने दिल्ली की सरकार बात को नहीं समझ पा रही है, उसी तरह विपक्ष में बैठा हुआ वहाँ की सरकार नहीं समझ पा रही है। सरकार का काम क्या रहता है, जनता को समझा बुझा कर रखना। अगर केंद्र ने कुछ गलत कर दिया है तो उसकी शांतिपूर्वक प्रदर्शन धरना दे करके मनाने की बात बातचीत से होती है। समस्या कोई चीज़ का समाधान बातचीत से होती है, लड़ाई झगड़ा से नहीं होता है। मगर ये लोग, इस लोग को तो मेंटलिटी है, लड़ाई करो, दंगा करो और चारों तरफ। आज देखिए जब से ये सरकार आया है कहाँ कहीं दंगा हुआ है। पहले आए दिन दंगा होता था, वो दंगा पर माने रोक लग गई। अब ये लोग चाहता है कि जो बहुत दिन रोक लग गया, अब असामाजिक तत्व को इसको जो है सो काफ़ी दिन से शांत पड़ा हुआ था, अब उसको मौका मिल रहा है, उसी का फ़ायदा उठा रहा है। ये तो वहाँ के माने सरकार का काम है, खुल करके बोलना चाहिए।
है? ये आप बताइए कि ये जो NRC हुआ है जिसमें नागरिकता डाला गया हिंदू और ईसाई पे, तो इसमें क्या किस स्टेट में सबसे ज़्यादा संख्या सबसे ज़्यादा बढ़ेगी? आपको क्या लगता है इससे किस तरह का, किस तरह का फ़ायदा हो सकता है सरकार को?
इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, अभी तो देखना होगा कि जो बहुत आदमी तो खुल करके तो बोलते भी नहीं थे कि जो हम पाकिस्तान से आए हैं। अब इसमें देखना होगा कि जो कौन आदमी अपने आप को ज़्यादा दुखी होगा, ज़्यादा परेशान होगा, वही लाइट में आएगा पहले। हाँ, और अगर ताकत पर इस ताकत मिल गया बोलने का कि हम फलाना जगह से आए हैं। अभी तो मैंने उस पूरा रिकॉर्ड अभी मैंने जब तक शुरुआत नहीं होती है, काम होता नहीं है, तब तक पता नहीं चल पाएगा। अब ऐसे गवर्नमेंट के नज़र में तो दस ग्यारह हज़ार आदमी है।
सर हमें ये बताइए कि इससे कश्मीर में कुछ फ़ायदा हो सकता है? कश्मीर जो तीन सौ सत्तर हटा है, इसके बाद कुछ इसमें फ़ायदा होगा?
हाँ, बिल्कुल फ़ायदा होगा। वहाँ पर भी जो है सो आकर के बहुत जो है सो बसे हुए हैं, पी ओ से आके बसे हुए हैं। उनको जो है सो बहुत उस साइड से आकर के बसे हुए हैं। उन लोग को जो है सो वहाँ पर कोई वोट का अधिकार नहीं है, उसको अधिकार मिल जाएगा।
तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी बहस नागरिकता के बारे में, जो NRC के बारे में था और दंगे फसाद दिल्ली में जिस तरह की घटनाएं घटी, और हमने इनसे राय विचार लिया कि जिस तरह से हमें पता चला कि क्या हम लोग को देश में किस तरह का माहौल बनना चाहिए, किस तरह का माहौल होना चाहिए। इससे हमें पता चलता है कि देश में आने वाले समय में नागरिकता से हमें क्या क्या चीज़ें फ़ायदा हो सकते हैं। तो अभी वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। और ये हमारे हैं चंद्रनाथ राय और मैं हूँ रिपोर्टर रोहित, जैसे कि आप जान रहे हैं, आरएसएस के बहुत कार्यकर्ता हैं। और फिर अगले मुद्दे पे हम बहस करेंगे, अगले टॉपिक पे बात करेंगे। तो अभी इस वीडियो को करते हैं यहीं ख़त्म, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो पे। जय हिंद, जय भारत।